नमस्कार दोस्तों कैसे हो आप लोग उमीद करता हूँ आप सबच्छे होंगे मैं प्रिंसर आपको इस यूटूब चैनल का सुशियोरिस भी पढ़ा रहा हूँ मेरा यूटूब चैनल प्रिंस 21 और इसके साथ मेरा मुवाल नमगर है 9807781640 मैं आपको बताना चाहूँगा क कि वीडियो सुरू करने से पहले मैं आज से इस वीडियो से आपको यूजी सी नेट का प्रथम प्रश्ण पत्र भी आपको कुश्चंस मैं कराऊँगा कुश्चंस और उससे समंधित ब्याक्ष्या है अगर आपको यह अच्छा लगा तो मैं आगे सीरीज भी कंटीनू करना चाहिए कि नहीं आप इसे अधिक सदिक लोगों को शेयर भी करें मैं आपको बताना चाहूँगा कि कुछ ही दिनों में कुछ ही दिनों मैं आपकी क्लास एक रेगुलर क्लास योजी सी नेट का प्रतंप्रश्ण पत्र की क्लास मैं सुरू करने जा रहा हूँ मैंने तारीह भी रख ली है एक जुलाई यानि एक जुलाई अगर आपको एक जुलाई की ख्लास के लिए और वह ख्लास जो मेरी होगी वह आपको जैसा कि पता है कि सो्षियोलजी ुप्लास मेहारी जूमैक पे चल रही है रगुलर लेकिं वह जूमैक पे ना चलकर एक । जाएंगे तो आप बिल्कुल निश्चित रहें आपको UGC Net प्रथम प्रश्णपत से समंधित क्लास अगर जॉइन करनी है क्लास जॉइन करने के लिए आपको एक जुलाई से जो सुरू होनी वाला है ससर उस एक जुलाई से मैं आपको तीन दिन से चार दिन के बीच में फ्री डेमो क्लास देता रहूँगा और ये वीडियो आपको बिल्कुल फ्री प्रवाइड कर जाएगा जो नेट का परषणपत उससे समदिद में कुशिंद समादिक्षाय हैं मैं आपको फ्री प्रवाइड कर आऊगा तो आपको ससियॉल्जी से सममंदिद और योजी से नेट का प्रथम प्रषणपत से समनदिद अगर क्लास जॉइन करनी है वैसे ओ अभी रनिंग में हैady तो आप इसे share करिए अधिक से लोगों को अधिक से लोगों बताइए क्योंकि आप जब तक satisfied नहीं होंगी तब तक आपका कोई payment team नहीं है आप बिलकुल निश्चनत रहिए आपको class अच्छा लगता है तो आप करिएगा आपको class नहीं अच्छा लगता है तो नहीं करिएगा लेकिन invitation संको है आप इस number पर contact करिए आपका इसमें कुछ नहीं जाने वाला है आप इस number पर contact करिए contact करने के बाद मैं आपको बता दूँगा आप name और अपना जो number है उसके accordance आप इसमें message भी कर सकते हैं कि मुझे UGC net करना है या sociology करना है तो उसके accordance मैं एक जुलाज से जो बहस सुरू होने वाला है उसमें मैं आपको सामिल कर सकते हुआ तो ध्यान दीजिए गए चैसे और और भी कुछी doubt होगा तो आप इस number पर contact करें चलिए हम सुरू करते हैं तो हम आज इस वीडियो से आपको UGC net का प्रथम प्रश्णपत्र से सम्मधित question और उसकी ब्याक्ष्या मैं आपसे आज आज से प्रवाइड कराऊंगा ठीक है और इसकी अलामा भी हमारी sociology की जो class है और class के साथ साथ वीडियो भी हम यह प्रवाइड करना है आपको morning की class से morning के रूप में ठीक है तो ध्याना कीगा उसकी भी चलेगी और UGC net का आज से स्टार्ट होता है I hope आपको अच्छा लगेगा और अच्छा लगा है तो please like करिएगा share करिए और subscribe करिए और साथ में bell icon दबाना में बूलेगा चलिए सुर करते है पहला question मैं आपको बताना तरह का जो questions paper है उस questions paper से पहला question है चले आएए देखते हैं तो हमें questions पढ़ते है questions में हमको क्या point out करना है questions हमें solve करना है और व्याख्या सही solve करना है अधिक से अधिक questions solve करना है यह हमारा purpose में नहीं है हमारा 4 questions पढ़ना है रिगने 4 questions को बिल्कुल बेहत तरीके से आपको अच्छे से समझाना है यह मेरा यहाँ परपस है तो ध्यान रखेगा चले questions पढ़ते है निवन लिखित कथनों के समुच्चे में से कथन के समुच्चे दिये हैं कौन सा सिच्छड और अधिगम के प्रक अधिगम को जानेंगे क्या होता है उसके अधार पर सिच्छड का उदेश क्या है और अधिगम का क्या उदेश है यह जब तक हम अधिगम और सिच्छड नहीं जानेंगे तक हम options मेरे पढ़ने का कोई मतलब नहीं है तो पैड़े हम सिच्छड जान लेते हैं और अधिगम जान लेते होता क्या है आपको बताना चाहूँगा कि सिक्षड क्या होता है सिक्षधात से बना है सिक्षधात यानि सिक्षड के अंतरगत सीखना और शिखाना दोनों सामिर होता है मैं आपको बता देना चाहूँगा Math, Physics, Chemistry ये सब सारी चीजों की बारे में आपको बताया जाए सिर्फ और सिर्फ ये सिक्षण है तो ये आपका बिल्कुल गलत है ध्यान के लिए सिक्षण के लिए सिर्फ ये हो कि सिर्फ कुछ भी सिखाना अब सिक्षण के अंतरगत से आपके जीवन में चाहे हो बौधिक संदर्व में हो सामाजिक संदर्व में हो या मनोबैग्यानिक संदर्व में हो अलग-अलग परिप्रिक्षों के संदर्व में आपके जीवन को परिवर्दित करने का कारे या आपके जीवन में एक अपेक्षित परिवर्दन करने का कारी, ये कारी किसका उत्देश है, सिक्छड का उत्देश है, सिक्छड का उत्देश, यानि ये है सिक्छा सिक्षधास से है, जिसको सीखना, सीखना और सिखाना, राइट, सीखना और सिखाना दोनों होता है, यान एक साइड नहीं कि वहाद, आईए हम चलते और भी, तो सिख्छड में हम सीखने की प्रकरिया, यानि हम सीखने की अकारी करते हैं, और वो सीखने से समंदित जो सीखते हैं, वो विविविविविविव आसपेक्ट में हम उसे सीखने का प्यास, देखें, यहां पे मैं लिग की बेसिस पर सिखाने का कार, एक सिख्छक होता है, और एक चात्र होता है, चात्र को सिख्छक क्या करता है, सिखाता है, लेकिन किसी पार्टिकर मा धारे, अभी हम आगे आप्शन में पढ़ेंगे यह भी, कि सिख्छड के कितनी पदी प्रकरिया है, मतलब यह एक पदी है, है Hmm मैने आपको दो तो बता दिया आपको दो पताओ रड रोस इब सेब और सी प्रकुलब होतो है Mor उऍस प्रकॉर से सिक्षड क्या हो गई equilibrium और सीखनी की प्रिफिया होगी आई आगे देखते हैं अधिकम क्या होता है अधिकम क्या होती इसके इंग्लिश क्या होती है लर्णिंग होती है अधिकम की अधिकम की जो इंग्लिश होती है लर्णिंग होती लर्णिंग देखें कि अगर आपसे पूछा जाए कि यह क्या है सिख्षड अधिगम में सामिल है या अधिगम सिख्षड सामिल है आपको एंसर जरूर मिल गया होगा कि सिख्षड किसमें सामिल है या सिख्षड अधिगम में सिक्षण में किया जाता है तो कौन किसमें सामिल होगा अधिगम सिक्षण में सामिल होगा ना कि सिक्षण सामिल होगा अधिगम में ध्यान लखेगा आपको बताना चाहँँगा कि सिक्षण का इससे संबंध क्या है संबंध तो आपने देख लिया कि ये इसमें उंतरवियत नहीं है लेकिन इसका जो संबंध है इससे एक सहायक की भूनिका है यानि सिख्छड के माध्यम से अधिगम के कारे को कर्यानिवित किया लाद लेकिन सिर्फ सीखना सिर्फ सिख्छड के द्वारा ही सीखना हो ये आवश्यक नहीं है सिक्षण में मैंने आपको बताया देखे अधिगम जो है अधिगम में सामाजिक आर्थिक और दार्शनिक और मनुबैग्यानिक प्रक्रिया सामिल नहीं होती है अधिगम में केवल और केवल मनुबैग्यानिक प्रक्रिया सामिल होती है यह Kya है अग्यानी प्रग्रिया है जिसमें लीखने का अधिगंबे है और सिक्छर में लीखनी के साथ दारशनीक ध्यानिक आल jap है में आप聲 तो जोड़ी जाएगा और इसके सामाजिक हमारे कुमें यह सांय का संध्यीक कूझन वे जा भीए लूगा ऍकर अधिकम में सिर्फ केवल मनुबईयानिक सामिल मता, मनुबईयानिक प्रस्पेक्ट तो सिख्षण अधिकम में ये संब्ध है तो चलिए हम वजब वजब थोड़ा अगर आपने इतना समझ लिया है तो हम थोड़ा आगे देख लिते हैं चलिए पहला एंसर क्या है? सिख्षण विक्रे के समान है अधिकम खरिदारी के समान है आपको बताना चाहूँगा ऐसा कोई आस्पेक्ट इसके संब्ध में नहीं होता लेकि फिर भी हम इसको अभी टिक नहीं करते हैं ये वादा हम बिल्कुल काट देते हैं क्योंकि ऐसा कोई कुछ नहीं से सब्ध किया गया सिक्षण हो अधिकम की समद में तो ये बिल्कुल है अगर आपने A को बिल्कुल कनफर्मली अगर काट दिया है तो A काथार पर इसमें option में देख दिजिए जिसमें चीज में A होगा उसको काट दिजिए ये गलत हो गया और ये गलत हो गया देखो A को आपने निर्धारत किया और निर्धारण की अधार पर आपने बहुत सारी answer का answer निकाल जाए से थे आपका A की ही option बचाए BCOD अब आपका answer बहुत clear हो गया लेकिन नहीं हम आपको भी clear कराएंगे ये हमारा answer हम बोल लिए है कि हमारा true answer सही है लेकिन अब ये हम पढ़ने गया है सिप्छड सामाजिक क्रित है जबकि अधिक्रम क्या है ब्यक्तिगत क्रित है सामाजिक क्रित है यानि सिप्छड में ब्यक्तिविसेस को सिखाने का प्रयास नहीं किया जाता है इसी ब्यक्ति बिसे इससे होता है, एक ब्यक्ति की जो सीखने की प्रक्रिया है, वो उसकी ब्यक्तिकत करिया यानि अधिगम की प्रक्रिया कहलाती है, तो यह एंसर आपका क्या हो जाएगा, the answer is a correct answer, next, सिप्छण में अधिगम नहीं होता है, अभी मैंने आप उसमें बताया सिप्छण अधिगम में सामिल नहीं होता है, बनकि अधिगम सिप्छण में सामिल नहीं होता है, बनकि अधिगम सिप्छण में सामिल नहीं होता है, बनकि अधिगम सिप्छण में सामिल नहीं होता है, जबकि अधिगम सिप्छण को समाहित नहीं करता है, या समाहित नहीं क जबकि अधिगम इसे प्राप्त करने जैसा है, ठीक है? राइी हैं? अधिगम के द्वारा अधिगम किया है, एक सीखने की availability है, योग Saltth जहार पर सिक्षण के कार्य को वो कार्यानवित कर सकता है, तो यहां पर क्या होए, सिक्षण एक प्रकार का ज्ञान कादर्ण है, जब कि अधिगम इसे प्राप्त करने के जैसा है, जब कि अधिगम एक अन्ताक्रिया है, जब कि प्रक्रत में त्री पदी होता है, अब आपको वह कहा मैंने बताया मैंने अभी जस्ट में समझाते हूं बताया है कि अधियकम अन्तक्रिया है सोरी यह अधियतन अंतक्रिया नहीं यह मैं आपको बताना चाहींगा और यह B, C Or D option नहीं होगा यह E है option तो ध्यान रखी गाई चीज तो यह मिस्ट्रिक हुआ यहां पे देखिए सिख्षण यहां पर सिख्षण एक अंतक रिया है अब वही तुम्हें सोच रहा था कि यहां से यह डी वाला अंसर कैसे सही माल रहा है कि जबकि इसे अधिगम प्राप्त करने जैसा है जबकि अधिगम इसे प्राप्त करने जैसा है सिख्षण एक प्रकार सा ग्यान का अंतरण है सिख्षण एक ग्यान का अंतरण नहीं है जबकि अधिगम इसे प्राप्त करने जैसा है मतब सिख्षण के दोरा हम अधिगम प्राप्त करते है हम यह नहीν शिख्छन के न calculating अधिकम सामील होता है अधिकम की प्रिया द्वारा हम सीखने के प्रिया दोरा ये सीखने का। जो कारी है वो सिकचर्ई के द्वारा कारी है ठीक है ध्यानती लाँ कि अंतलों पराप्त करते हैं सुप आधिकम के द्वारा और पाट ये क्रव, करी क्यों, ये चीज़ है, अधिकम एक बिशय के अंतरगत, सक्रिय कारिय है, अधिकम एक बिशय के अंतरगत, या अधिकम के कौन सब इस है, मनुविज्यानिक, या मनुविज्यान, मनुविज्यान का भाग है अधिकम, और सिक्षड किसका भाग है, सिक् second question, okay, yes, second question, second question, second question है, question number two, इसे समद है, निम्न सूची में से बिद्यार्थी उन अभिलक्षणों के चिन्हित करे, निम्न सूची में, निम्न सूची में बिद्यार्थी के उन अभिलक्षणों, बिद्यार्थी के उन अभिलक्षणों, को चिन्हित करे, जो सिक्षण अधिगम प्रणाने को, जो सिक्षण अधिगम प्रणाने को, प्रभावी बनाने में, बनानी में सहायक है, सहायक है, अब इसमें पहला कथन देखते हैं, पहला कथन के हैं, बिद्यार्थी का पूर्व अनभू, बिद्यार्थी का पूर्व अनभू, दूसरा ओप्शन है, बिद्यार्थी की पारिवाली वन्स परंब्रा, वन्स परंब्रा, तीसरा है, बिद्यार्थी की अभिशन्टा, बिद्यार्थी की अभिशन्टा, चौथा है, बिद्यार्थी की विकास की अवस्था, बिद्यार्थी की विकास की अवस्था, पांचवा है, बिद्यार्थी की खाने की आदति, और सौक बिद्यार्थे की खाने की आद्ते और सौक शिक सेट बिद्यार्थे की धार्मिक संब्धता आप लोग सोचते रही हैं साइसका धार्मिक संब्धता यह थे आपके आप्षेन हाँ, आप उटकरके हम लिख देते हैं पहला आप्षेन हैं A C D याँ एक दो तीन एक तीन फोर और वी आप्षेन है D E F D E F यानि 4 F D E F C आप्षेन है A D E ए डी ए ठीक है नहीं 5 यहाँ पे 5 होगा और D option है BCF BCF याने 2 F6 ठीक यह चीज़ है यह आपके options है अब चली पढ़े हैं questions को पढ़े समझते हैं विद्यार्थी के strategy उन अभी लक्षणों यानी characteristics को किन्हित करें इसमें से यह साथ चाहिए बिद्यार्थी के अभी लक्षण ही लिखे गए जिन्हें जो सिक्षण अधिगम सरानी के को प्रभावी बनाने में सहयत है नहीं सुनेगा आपको इस questions में यह पूछा जा रहा है कि आपको बिद्यार्थी के उन अलक्षणों को बताना चाहिए या बिद्यार्थी में उन अलक्षणों का पाया जाना चाहिए और उनकी पहचान आप इसमें सकरिए जिनके द्वारा वो बिद्यार्थी अच्छी तरीके से सीखने की क्रिया कर सके या आसानी से सीख सके और सिख्षण को क्या करे प्रभावी बना सके तो option पहला है बिद्यार्थी का पूर बन हुआ आपको बताना चाहूँगा कि जैसा यहां पर स्टुटेंट मेरे सामें जो स्टुटेंट है वो स्टुटेंट का पूर अनुभाव उस विषय से समंधित कुछ हद तक जरूर होना चाहिए मैं नहीं कर रहा हूँ क्योंकि वो अपनी कम्यू को ही दूर करने इस टीचर के पास जाता है कि वो ग्यानी होके जाएगा लेकिन उसको reading के तौर पर एक introduction के तौर पर विषय का ग्यान जरूर होना चाहिए तौर यहां में का पूरवरभी तो आपका आउसर क्या होederा पहले कि इस इस गज़ेंस पहले कि सबस्क्राइब हैं और विद्यार्टी की पालवाigatorई ब्यक्तिक वाले नहीं है जात्र क्या सीखे के लास में टीचर से क्या सिखाया क्या जा रहा है इससे पारिवानिक ONCE PARAMPARA से क्या संवद्ध है कोई संवद्ध नहीं इससे आप बिलकुल शिची ध्यान रखेगा पारिवानिक HELP से कोई मदल नहीं तो यहां पर आपका दूसरा इंसर गलत होता है दूसरा अंसरा देखिए इसमें कुछ ऐसा है नहीं इसलिए मैं नहीं भूर रख पा रहा है तो दूसरा आपको कहीं पर लिखा है देखिए A और C में से कोई नहीं था और इसी में था तो यह तो गत्ती हो गया था तो A और C में से आपको नहीं मिला करक्लूसर यह गलत हो गय आपको इसी तरीके ही अपने एक्जाम में भी टाइम बचाने का प्रयाश करना चाहिए यह मैं इल्मिनेशन भी सिखाते इसी लिए चड़ता हूँ कि आप इसमें सीख सको कि आपका अंसर यहां मिल गया असानी से तो आप आगे पढ़ने के आपको ज़रूत नहीं यह पिल्कुल मान दीजिए आगे विद्यार्थी के विकास की अवस्ता यह भी कजिन भी माने रख को सिर्फ दो ही कुश्चंस कराएंगे इसके साथ ही हम कुश्चंस का एबरेज बढ़ाएंगे आज मैं आपका यह जान देखना चाहता हूँ कि आप लोग कितना इसको सेर किया है कितने लोगों का रिस्वांस मुझे इस वीडियो से मिला है क्योंकि यह निर्ट का प्रतन प्रश्चंपत का मेरा पहला विवी लोग ठीक है इसे अधिक से अधिक लोगों तक हो चाहिए आप जानते हो कि सिर्फ कोई एक सब्जेक्ट वाला इसको नहीं देखेगा इसको बिभेर विवने सब्जेक्ट वाले देखेंगे हमारे सोच्योलजी के अलावा भी सब्जेक कि आप इसे में इसे में continue करता रहोगा और फ्री विल्कुल देता रहोगा ये questions और ब्याक्षा ठीक है इसके अनौवा अगर online class के लिए एक जुलाई में जो हमारा सुरू होने माला है उसके लिए मैंने registration के लिए बता दिया कि इस नंबर में contact करिए सबको इस डिटेल बता लिकिन आपको registration के लिए अगर आप नहीं बात करना जाते हो तो registration के लिए ये काम करो कि आप नंबर और अपना name ये message आप जरू कर दिजिए और लिख दीजिए का कि मुझे first paper करना है ये social order करना है okay thank you so much please do like, share and subscribe to the video, thank you so much